यह अंबेडगरवाद इक्वैलिटी के लड़ाई लड़ता है, मनुवाद ए बराबरी के लड़ाई लड़ता है, गैर बराबरी के लड़ाई लड़ता है, क्योंकि वो मानव को मानव नहीं समझता, वो मानव को वर्णों में समझता है, वो मानव को जातियों में समझता है, कि यह पैदा होने के साथ इनके ओपर जाती ठोपती जाएंगे उसी जाती मां आजीवन ये लोग बने रहे हैं जो जाती मनुफृ करें गए किया था ये लोग आज इवन वही काम करते रहें इन में कभी तरक्की देखिए वो दली सांसद नहीं है आप उन्हें दलाल किजी कहिए पहली बात दूसरी बात वो केवल और केवल बाबा साहिब अमबेडगर की वजा से नहीं तो उनकी उकात नहीं है कि उन लोग को अपने अगल बगल में बैठा ले जिन पार्टियों से वो लोग चोड़े होत को सुनने में आई यह खबर सांसद को भगाया आए ना वह सांसद घूत कह रहा है अपने मुह से गाली दे करके मुझे जाती का ताधार पर मिले को भगाया गया तो इन लोग यह इज़त है और यह तमाम जो बीस पी से भाग भाग कर गए थे यह मेरट के मेर मेर के वो जो ह चोबी है वह मैं उनका नाम नहीं जानता और वह इतने खास वैक्ती भी नहीं हमाए लियह तो बीस पी आग़ा आधर वह नहीं है यह थे था अवह आधिन जी के लिए लिए पो源 रहे हैं आप लोगों को वहां तक पहुँचा है आप उनके लीए काम नहीं करेंगे तो समाज श्वाड़ी देग का आप M.P. ऑगा बन रहे हैं आप समाज में आ नहीं रहे हैं, एट्रो सिटीज होती हैं समाज के उपर आप आवाज नहीं उठा रहे हैं, हमारी एक बेटी है, बालमी की समाज की जो बेटी है, हाद रसकाइड के अंदर, उस बेटी को दिन धाड़े, रातो रात, मतलब जो पुलिस पिरसाशन है, वहाँ उसको चला देता, पैट्रोल डाल करके, बता ही आप, इतियास माज तक भी ऐसा हुआ है, आप अवाज नहीं उठा रहे हैं, दो अपरेल का आपने देखा, तेरा तेरा बच्चे समाज के शहीद हो गए, इन लोगों को शरम नहीं आती है, बिल्कुल भी, ये लोग वहाँ पर बैठें आराम से, बैठने के बाद इन लोगों को ऐसा लगता है, कि सब कुछ इनकी तुर्रम खाई की वज़े सा आया है, तो ये इस भूल में ना रहें, इन लोगों की एक रुपे की उकात नहीं है, एक रुपे की उकात क्या होती है, आज वो फलसफा हमारे सामने और जयभीम हो रही है, सोशल मीडिया से लेकर के तमाम जो लोगों की अपनी कतिवितियां हैं, उनके अंदर तमाम जगाओं पर मिशन मूव्मेंट की बाते हो रही है, मजबू आए हमारे युवा, हमारे बुझूर्ग, हमारी महिलाय, हमारी बहने, तमाम कामों को कर रही है, तो मुझे लगता है कि यह movement बहुत मजबूत हो चुका और आने वाले 5-10 सालों के अंदर अंदर आमबेडगरी movement को फर्ष से अर्ष पर पहुचाने का कारिए जो हमारे महान पूर्वजों ने किया था वो कहीं ना कहीं और चित्ते में आएगा और हम जरूर जल से जल सत्ता को इग्नोरी करेंगे अभी हाल-फिलाल क्योंकि मजबूरी है हम लग लेकिन इस मिशन को कुछ लोगों तक सीमिती कर दिया है इस देश में नहीं देखिए बाबा साहब अंबेडगर जी ने जिस देश के लिए समविधान लिखा है वो समविधान इस देश के 135 करोड़ लोग इस पूरी दुनिया के महान लोग हुए उन्होंने भारते सम्विधान के तरीकार देता है किस पिरकार महिलाओ को अधीकार देता-किस पिरकार से दलीतों धेता थे पनसीतों को अधीकार देता है कैartी सम आज में एक्वाइलिटी लाता है कैसे समाज में हर प्रतिहार पर देश के अंदर दो विचार है पहला मनुवाद दूसरा अंबेडगरवाद मूर्ख हैं उन लोगों को इतनी बुद्धी नहीं है कि अभी जिस दिन हमारा आ जाएगा इस देश के अंदर अभी तो एक राज्य में उत्तर प्रदेश में सरकार आई थी जिस दिन पूरे दे कर से लेकर साहब कांशी राम जी तक जिन्नों ने भी मूवमेंट चलाया है वह बराबरी बात करते हैं और भी तो और बदला लेने की बात ही नहीं करें बाबा साब चाहिए तो सब को लेकिन के विचार फोलो कर रहे हैं ऐसी बात नहीं है समाज के अंदर आज जो मुवम्मेंट चल रहा है आप देखिए लोग देखिए इतने कोरोना के उसमें भी इतने लोग आ रहे हैं आप देखे क्या हालात है देश के अंदर ना पूरे तक पहुचा चुकी है 130 वे बड़े तक आज बाबा साब के जब तक 140 वे आएगा आप कम से कम आपकी तस राज्यम सरकार होगी लिए देखे समाज तकढ़ों में बठा उहा है देखेता तमाम जाती तमाँ वर्ग माननेवर साहव कांशिराम जी ने का था ना कि हम बहां बहुचण समाज की कलपना कर रहे हैं जिसे आप च्छतके निही चलायें तमाम जातिय का पुछ ऐसे गलत भारनाय समाज के अंदर बहुती हैं कि दूसरी जातिया जो तमाम बहुजन समाज की जातियां वह एक दूसरे के साथ नहीं होना चाह रही है लेकिन धीरे-धीरे इस उसका तूटने लगा है यह वालब जो अवचेफ था यह भी तूटने लगा है समाज का लेकिन पर कही नहीं है का सकते महिवाले वहाले समाज की मात O भाब और दूसरी वात जो हमारे समाज की म onun का अपनी जगा है ''P बनाधे समझाने की जरूरत है उनको ब्लक्न आप तेया हम है metamilona चाहते हैं हम बैसे सम्झाटने की जरूरत है और हमहारी लिए तर्भाहर तमाम जो कारे करता है वो इस काम को कर रहे हैं और विएश्पी कोई पाटी नहीं है besp आकी मुंविम्मेंट ही बीस पी इक तरह की मुंविमेंट ही है जो समाज के अंदर जा करके अपने मुंविमेंट को आघे बढ़ाती है राश्ट्रे पार्टी होना कोई मजाग बात नहीं है आज की रेट में भारत के अंदर राश्ट्रे पार्टी होना मजाग बात नहीं है लोग कहने को कुछ भी कह देते हैं तो मैं यही चाहता हूँ कि यह समाज जो है बीएसपी की वैल्यू समझे माननीय भेन मायवती जी वैल्यू समझे इस देश के अंदर हमारे वंशजों की वैल्यू समझे जो आने वाली पीडिया है उनके लिए हमें कुछ करके जाना है और हम करेंगे जरूर करेंगे तब नही करेंगे करेंगे